जय श्री राम प्रेमी भक्तों, आज का टॉपिक है, यदि आप ऐसे ध्यान करते हो तो आप करोड़ों में एक हो। ध्यान तो सभी करते हैं अपने अपने तरीके से। कुछ साधक आगे बढ़ जाते हैं, कुछ नहीं बढ़ पाते हैं। क्योंकि देखो प्रेमी भक्तों, ध्यान ध्यान का मतलब ही सही से लोग जानते नहीं हैं कि ध्यान क्या होता है, कैसे करना चाहिए। यदि आप ध्यान कर रहे हो परमात्मा को पाने के लिए और उसके बाद भी आपकी नज़र संसार की ओर रहती है, संसार के सुखों में आप लिप्त हो, फंसे हुए हो, तो आप सच्चे साधक नहीं हो सकते। सच्चे साधक की ये पहचान है कि वो संसार में तो रहता है, लेकिन संसार में वो फंसता नहीं, आसक्त नहीं होता है। जो भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं अर्जुन को बताया है, जब अर्जुन ने भगवान से पूछा कि भगवान जब इन भोगों को भोगना ही नहीं है तो ये भोग क्यों बनाए हैं, तो भगवान ने कहा किसने मना किया, भोगों को भोगो, लेकिन इनमें आसक्त मत हो, इनमें फंसो मत, आनंद लो बस उनका, आसक्ति मत करो। तो ऐसे ही जो सच्चा साधक होता है वो अपने संसारी सारे कार्य करता है, सुखों को भोगता भी है, लेकिन उनमें फंसता नहीं है। यदि वो फंसता है तो वो सच्चा साधक नहीं है। वो फंसा हुआ है तो चाहे कितने ही वो पूजा पाठ कर ले, चाहे कितना ही भजन ध्यान कर ले, आप आनंद को उपलब्ध नहीं हो सकते, यानी वो परमात्मा को नहीं पा सकता। अगर जीवन में खुशी चाहिए, आनंद चाहिए, परमात्मा को पाना है तो चेतना को भीतर लाना होगा, केवल मानना ही नहीं, जानना होगा। एक बार जिसने उस चेतना को जान लिया, स्वयं के भीतर अनुभव कर लिया, उसे जहाँ वह चाहे वहाँ परमात्मा नजर आएगा, क्योंकि वो हर जगह व्यापक है पर नजर आता नहीं, और योग साधन के बिना कोई उसे पाता नहीं। वो हर जगह है, कण कण में है, लेकिन तब तक वो नज़र नहीं आएगा जब तक आप अपने अंदर वाले परमात्मा को नहीं जानोगे, अपनी चेतनता को नहीं महसूस करोगे। पर सबसे पहले उसका दीदार आपके स्वयं में ही, आपको अंदर ही करना पड़ेगा, तभी ऐसा संभव होगा। तो यदि आप ऐसा कर लेंगे, अपने अंदर की चेतनता का अनुभव कर लेंगे, अंदर के आनंद का अनुभव आपने कर लिया, तो हर पल हर जगह आनंद ही आनंद होगा। आनंद क्या परमानंद होगा। और आप जो है निश्चित तौर से सच्चे साधक और करोड़ों में एक है वो। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम प्रेमी भक्तों।